हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे शिक्षक भर्ती की, jbt versus bed case की और ntt भर्ती की। Himachal प्रदेश में जेबीटी कला और शास्त्रीय शिक्षकों के बैच वाइज भर्ती के माध्यम से ऐसे स्कूलों में नियुक्त किया जाएगा जहां कोई नियमित शिक्षक नहीं है या एक टीचर के सहारे ही स्कूल चल रहे हैं। राज्य सचिवालय में पत्रकारों से बातचीत में शिक्षा मंत्री रोहित ठाकुर ने कहा कि प्रदेश के 455 स्कूलों में नियमित टीचर नहीं हैं, 3148 स्कूल सिंगल टीचर के सहारे हैं। इन स्कूलों में प्राथमिकता के आधार पर बैच वाइज माध्यम से चुने जाने वाले टीचर्स को नियुक्ति दी जाएगी। प्रधानाचार्यों के रिक्त दो सौ उनहत्तर पदों को 6 मई के बाद प्रमोशन से भरने की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। इसके अलावा शिक्षा मंत्री ने कहा कि प्रारंभिक शिक्षा विभाग में 2900 टीचर्स की भर्ती का अगली कैबिनेट बैठक में प्रस्ताव जाएगा। विभिन्न श्रेणियों के टीचर्स के पद सीधी भर्ती के माध्यम से भरे जाएंगे। प्रमोशन और बैच वाइज भर्ती की प्रक्रिया जारी रहेगी। बीते दिनों हुई कैबिनेट बैठक में उच्च शिक्षा के तहत 530 पदों की आयोग के माध्यम से भर्ती करने की मंजूरी मिली है। जेबीटी और डीएलएड का मामला कोर्ट में है, कोर्ट के फैसले का इंतजार है। फैसला आने तक भर्ती प्रक्रिया जारी रहेगी। शारीरिक शिक्षक भर्ती मामला भी कोर्ट में है। मंत्री ने कहा कि शिक्षा विभाग में विभिन्न श्रेणियों के 12,000 पद रिक्त हैं। हर साल सेवानिवृत्ति के चलते 1500 पद रिक्त होते हैं। इसके अलावा शिक्षा मंत्री रोहित ठाकुर ने बताया कि प्रदेश में करीब 4000 प्री प्राइमरी शिक्षक भर्ती मामले को सुलझाने के लिए वो जल्द दिल्ली जाएंगे। केंद्रीय शिक्षा मंत्री से मुलाकात कर नर्सरी टीचर ट्रेनिंग के 1 व 2 वर्ष के डिप्लोमा को लेकर चर्चा करेंगे। उन्होंने कहा कि पूर्व सरकार ने भी प्राइमरी शिक्षकों की भर्ती के लिए प्रयास किए थे। 2 और 1 वर्ष के डिप्लोमा का विवाद फंसा है। प्रदेश सरकार ने 1 वर्ष के डिप्लोमा वालों को भर्ती करने का प्रस्ताव भेजा है। ये एक राष्ट्रीय मुद्दा है, सरकार जल्द भर्ती के लिए प्रयास करेगी। शिक्षा मंत्री रोहित ठाकुर ने पत्रकारों से बातचीत में बताया कि ये मामला केंद्र सरकार के समक्ष उठाया गया है। यदि केंद्र से ntt के 1 साल के डिप्लोमा को मंजूरी नहीं मिलती है तो सरकार इन्हीं डिप्लोमा धारकों को 1 साल का अतिरिक्त कोर्स करवाएगी। शिक्षा मंत्री के इस बयान से एक बार 1 साल के डिप्लोमा धारक ntt प्रशिक्षुओं को नियुक्ति की उम्मीद जगी है। ntt भर्ती पर शिक्षा मंत्री रोहित ठाकुर ने कहा है कि एनसीटी की गाइडलाइन के मुताबिक ntt भर्ती के लिए 2 वर्ष का डिप्लोमा अनिवार्य किया गया है। इस बारे में जल्दी ही शिक्षा मंत्री केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय से मुलाकात करेंगे। उन्होंने कहा कि यदि राहत नहीं मिलती है तो उन महिलाओं से 1 साल का अतिरिक्त कोर्स करवाया जाएगा जिनके पास महज 1 वर्ष का ही डिप्लोमा है। उन्होंने कहा कि ntt भर्तियों को लेकर भाजपा सरकार ने जो पॉलिसी बनाई थी उसमें कुछ संशोधन किए जाएंगे। केंद्र से प्री प्राइमरी की भर्ती के लिए आया साढ़े सैंतालीस करोड़ का खर्च भी लैप्स हो गया था और इसी साल के लिए 150 करोड़ का बजट भी मंजूर हो गया है। अब आचार संहिता के बाद खुद शिक्षा मंत्री ने दिल्ली जाने की बात कही है और इस मुद्दे को केंद्र के समक्ष रखेंगे। करीब पचास हज़ार प्री प्राइमरी स्कूलों में पचपन हज़ार बच्चों को पढ़ाने के लिए ntt के पदों पर भर्तियां होनी हैं।
अभी इन बच्चों को जेबीटी शिक्षक ही पढ़ा रहे हैं। बेरोजगार युवाओं द्वारा प्रदर्शन करने के बाद अब शिक्षा विभाग में अस्थायी भर्तियों को टाल दिया गया है। शिक्षा मंत्री ने कहा है कि तीन हज़ार एक सौ अड़तालीस स्कूल सिंगल टीचर के सहारे चल रहे हैं, वहीं चार सौ पचपन स्कूलों में टीचर्स नहीं हैं। इसी प्रकार से बारह हज़ार से ज़्यादा टीचर्स के रिक्त पद हैं। अस्थायी भर्तियों के पीछे केवल कमेटी की यही मंशा थी कि शीघ्र अतिशीघ्र इन पदों को भरा जा सके, लेकिन अब कमेटी ने अपना विचार बदल दिया है। रिटर्न परीक्षा के बाद ही सभी पदों को भरा जाएगा। शिक्षा मंत्री ने कहा कि पूर्व सरकार में शिक्षा विभाग में काफ़ी कम पद भरे गए हैं, वहीं काफ़ी भर्तियां भी फंसी हुई हैं जिनको लेकर चुनौती है, लेकिन उसके बावजूद सरकार का प्रयास रहेगा कि सभी भर्तियां आर एन डी पी रूल्स के तहत अस्थायी तौर पर हो सकें। उन्होंने कहा कि NTT भर्ती को लेकर जल्द ही केंद्रीय शिक्षा मंत्री से मुलाकात की जाएगी। केंद्र सरकार की ओर से राहत मिलती है तो एक वर्ष का डिप्लोमा हासिल करने वाले महिलाओं को भी इस भर्ती में मौका मिलेगा। इसके अलावा जेबीटी बनाम बीएड मामले में नियमों के तहत ही जेबीटी के पदों पर भर्तियां होंगी। इन भर्तियों में बीएड को भी शामिल करने पर प्रशिक्षित बेरोजगार संघ ने एक बार फिर इस निर्णय के विरोध में रैली करने का फैसला किया है। हालांकि शिक्षा मंत्री रोहित ठाकुर की ओर से इस पर पहले ही प्रतिक्रिया सामने आ गई। शिक्षा मंत्री ने कहा कि आक्रोश रैली निकालना जेबीटी प्रशिक्षुओं का अधिकार है, लेकिन ये भर्तियां नियमानुसार ही होंगी। यानी आने वाले समय में बीएड प्रशिक्षुओं को कमीशन और बैच वाइज दोनों भर्तियों में शामिल किया जाएगा, जब तक इस बारे में फैसला कोर्ट से नहीं आ जाता। शिक्षा मंत्री रोहित ठाकुर ने कहा कि बैच वाइज भर्ती के बाद कमीशन का प्रोसेस भी जल्दी शुरू किया जाएगा। आपको बता दूं, जेबीटी में बीएड को भी शामिल करने पर प्रशिक्षित बेरोजगार संघ ने एक बार इस निर्णय के विरोध में रैली करने का फैसला किया है। जेबीटी डीएलएड संघ आठ मई को शिमला में एक रैली निकालेगा, जिसमें शिक्षा विभाग के इस फैसले का विरोध किया जाएगा। पिछले चार साल से इस मुद्दे पर विवाद चल रहा है, लेकिन अभी भी जेबीटी बनाम बीएड विवाद थमा नहीं है। कुछ दिनों पहले ही प्रारंभिक शिक्षा विभाग की ओर से सभी जिलों को निर्देश जारी किए गए हैं कि जेबीटी में अब बीएड को भी शामिल किया जाएगा। अब इसी फैसले का विरोध किया जा रहा है। प्रारंभिक शिक्षा निदेशालय ने इस बारे में स्पष्टीकरण जारी कर बीते कई माह से संघर्ष जेबीटी प्रशिक्षुओं को झटका दिया है और इसी बात का पूरे प्रदेश में विरोध हो रहा है। आपको बता दूं, जेबीटी के चार सौ बानवे पदों की बैच वाइज भर्ती के लिए बीते दिनों सभी जिलों में काउंसलिंग की प्रक्रिया पूरी हो चुकी है। अब परिणाम जारी होना है। Himachal में होने वाली शिक्षक भर्ती पे कोई भी सूचना आते ही मैं अपने यूट्यूब चैनल पे अपडेट कर दूंगा। धन्यवाद।